नमस्कार दोस्तों, ओम शांति। आज का विजय मंत्र है, व्यवहार ज्ञान से बड़ा होता है, क्योंकि जीवन में कई परिस्थितियां आती हैं और उन परिस्थितियों में जहां ज्ञान विफल हो जाता है वहां व्यवहार उसको संभाल लेता है। आपने बहुतांश देखा होगा या प्रैक्टिकल अनुभव भी किया होगा कि कई लोग ज्ञान की बहुत बड़ी बड़ी बातें, उपदेश दूसरों को सुनाते हैं, लेकिन उनकी कही हुई बातों को अगर उन्हें कहा जाए कि इसको आप व्यवहार में, आचरण में लाओ, तो वो उसके लिए खुद को असमर्थ समझ लेते हैं। कई बार आपने देखा होगा कहावत के अनुसार कि राम नाम से दूसरों के तो पत्थर तैर जाते हैं, लेकिन राम के जो पत्थर है वो तैरे नहीं, वो डूब गई। इसका भावार्थ ये है कि जीवन के अंदर जब आप दूसरों को उपदेश देते हैं तो उस उपदेश को देते समय हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि काश अगर ये परिस्थिति मेरे सामने हो, उस जगह अगर मैं हूँ तो क्या उस परिस्थिति को मैं अच्छी तरह से हैंडल कर सकता हूँ, या जो मैंने सामने वालों को कहा हुआ है वो प्रैक्टिकल में अगर करे तो सहज उसको वो पार कर सकता है। क्योंकि आ, देखा जाता है, एक छोटी सी एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं कि एक कार बनाने वाली कंपनी वालों ने एक कार ऐसी बनाई कि जी बनाने के बाद उसको वहाँ रूम से बाहर निकालना था, लेकिन दिक्कत ये थी कि उस वो कार दरवाजे को टच हो जाती थी। तो बहुत जो बनाने वाले थे उनका संकल्प चला, उनका सोच चला, इंजीनियर सोचने लगे कि उसको बाहर कैसे निकाले जाए क्योंकि नई कार है और वो टच न हो जाए। एक सिक्योरिटी वाला वहाँ कंपनी का, उसने देखा कि एक छोटी सी प्रॉब्लम है लेकिन उस प्रॉब्लम के लिए लोग इतने परेशान हो गए हैं। उसने देखा कि अगर इस गाड़ी के टायर की अगर हवा निकाल दिया जाए तो हवा को बाहर आने के बाद भी भरा जा सकता है। और उसने वहाँ के मालिक इंजीनियरों को जाके कहा कि आप कहो तो मैं एक सजेशन आपको दूँ। तो सभी ने उसको पहले बेवकूफ़ समझा कि हम इतने इंजीनियर और ये क्या सजेशन देगा। आ, लेकिन कंपनी के मालिक ने कहा कि भले आप बताइए कि इसको बाहर कैसे निकाला जा सकता है। तो उसने कहा कि बस आपकी इसकी जो हवा है वो निकाल दो तो उसकी जो हाइट है जो ऊपर टच हो रही वो हाइट कम हो जाएगी और गाड़ी बाहर आ जाएगी, बाहर आने के बाद हम उसमें हवा भर सकते हैं। छोटी सी बात लेकिन इतनी कीमती, और उस बात से मालिक प्रभावित हुआ और उसको सिक्योरिटी से आगे प्रमोशन कर दिया। मेरा कहने का भाव दोस्तों आप लोगों के समझ में आया होगा कि जहाँ हम किसी औरों को बेवकूफ़ समझते हैं, बिना काम का समझते हैं, लेकिन वहाँ ज्ञान नहीं, उसकी व्यवहारिकता वहाँ काम में आ गई। इस उदाहरण से आपके ध्यान में आया होगा। Thank you, all the best, सबको ओम शांति।